प्रियांका गांधी बोलते हैं मैं लरकी हूँ लर सकती हूँ लरकी को लेकर इतना बड़ी बड़ी स्लोगन और डायलॉग देते हैं वो प्रियांका गांधी आचुल बेटे है और उनका सांसद आज हुमा मालीनी जी को बोल रहें हर्याना के पूर्विग्रे मंत्रिया निल्विज का कॉंग्रिस पर वार कहा महिलाओं के लिए कॉंग्रिस की सोच ऐसी है सुप्रिया ने भी कंगना रनौत की बारे में एसे टिपनी की थी हेमा मालिनी के खिलाफ टिपनी करने पर फसे रंदीव सुर्जेवाला कर्याना महिला आयोग ने भेजा नोटिस महिला आयोग ने 9 अप्रेल को पंचकूला इस दफ्तर आकर मामले में स्पस्ट करन देने को कहा यह बहुत शर्मसार है मेरी नजर में वह एक बहुत सब्वे और सुल्जे हुए कॉंग्रेस के प्रवक्ता थे लेकिन आज उन्हों ने साबित कर दिया कि कॉंग्रेस का हर वक्ता इसी तरह की भाशा बोलता है रंदीब सुर्जेवाला के बयान पर रहदीति सिंग का पलटवार रंदीब सुर्जेवाला का बयान कॉंग्रेस की मान सिकता दर्शाता है सपानिता गंशामतिवारी ने सुर्जेवाला के बयान पर जताया विरोध इंडिकेट बंधन के नेताओं से की गुजारिश कहा किसी भी नेता के जर्ये बहन बेटियों के लिए नहीं निकलना चाहिए अपशब चला जाए संजेनी रुबं कहीं और चले जाए इसका जनता के मनशा पर कोई प्रभाव ने पड़ेगा जनता को मन बनाना है कि इस आर पार की लड़ाई में वो किसके साथ खड़े होना चाहती है रंदीप सुर्जेवाला के बयान पर बोले आचार प्रमूद कृष्णम ये नारी जाती का अपमान है और कॉंग्रस से बर्खास्त कर दिना चाहिए सुर्जेवाला को जेवाला जी की जो टिपड़ी है हेमा मालने जी को लेकर वो भारतिय संस्कृती सब्वता का अपमान है अर्याना के अमबाला में सीम नायप सिंग सैनी ने विजए संकल्प यात्रा मिली अखिस्सा कहा कॉंग्रस के नेता मखिलाओं का कर रहे अपमान लोगसमा चिनाफ में जिनता वोट के जरिये देगी जवाब दिली में बीजेपी के पोस्टर्स को लेकर आमाधी पाटी ने जताई आपत्ती के जरिवाल के अपत्ती जनक पोस्टर लगाने को लेकर दिली चनाव आयुक्त ने शिकायत की दिल्य में पोस्टर्स को लेकर आतीशी ने बीजेपी पर लगाया आरोप कहा कुछ पोस्टर्स में सीमके जिरिवाल के आपत जनक पोस्टर लगाये कहें कहें एक्शन नक उनिपर चिनावायोग से समय की मांग की आपत्ती जनक होडिंग्स की शिकायत करी थी और आज हम सीओ दिल्ली से मिलके आए हैं यह हमारे लिए बहुत चिंता का विशे है भारती जनक पार्टी के आपत्ती जनक होडिंग्स पे पोस्टर्स पर कोई आक्शन नहीं हुआ कि केंद्रे मंत्रु रामदास अठावले ने आमादिव पार्टी पर बोला हमला कहा इडि के पास दिल्ली शराब घोटाले के सबूत घोटाले के लिए केजरवाल सरकार जिम्मेदार दिल्ली शराब मामले में आ रोपी केक अविता के नियमेद जमानत आचिका पर 20 अप्रेल को सुनवाई बेटे को एक्साम दिलाने खिल यह जमानत की मांग के तिहार जेल में बिताए छे महिने के एक्सपीरियंस पर बोले संज्य सिंग कहा फोन नहीं होने से पढ़ी सिर्फ किताबे किताबों से मिला बहुत साहस बियार के पूरिया सीट से पपू यादव के निर्दली नामंकन के बाद कॉंगरस ने दी चेताफनी बिहार कॉंगरस अध्यक्ष ने कहा नामंकन वापस ले पपू नगी तो करनवाई करेंगे कि यार कॉंग्रक्रि अधेश अकलेश परसाद ने पपू के ना मांकन पर सवाल उठाए का हा कोंग्रस नेत्र तो नहीं देता इसकी इजाजब कुछ दिन पहले कॉंग्रस में शामिल हुएते पपू यादाव सी को भी आला कमान और कॉंग्रेस नितितु इजाज़त नहीं देता है कि वो निर्दलिये नमांकन करें नहीं तो यह यह कॉंग्रेस पार्टी एक्सेप्ट नहीं करें पर्चा दाखिल करने के बाद बोले पपू यादव कई लोगों ने मेरी राज़नितिक रूप से खत्या करने की साजिश रची हर किसी की आवाज है पपू और पूर्णिया किसी नभी पॉलिटिकाने डेथ करने की कोशिश की और जिसमें परिवार के बीची नफरत जो और जिस तरीके से दिखाया पूर्णिया नामंकन दाखिल करने के बाद पपू यादव ने लोगों से बाच्चीत की मखिलाओं ने कहा हर किसी के सुख दुख में शामिल को तेखे पपू यादव कॉंग्रिस सद्देक शिमलकार जुन खर्गी के बयान पर बोले वीज़ेपी नेता शहिजनावाज हुसेन कहा आज की कॉंग्रिस नहीं महात्मा गांधी वाली पार्टी बीज़ेपी नेता तरणचुक ने करगे पर किया प्लाटवार कहा जुनता जानती के किसने क्या कहा यूप के बदाईव में शिपाल यादव ने कारकरताओं को धमकी दी वोट दो नहीं तो हिजाब किताब हुगा कि उत्रप्रदेश के बदावें बीज़ेपी प्रत्याशी श्याक्य ने शिवपाल यादव पर किटिपनी सपह महास्यचिफ को बताया गुंडों का सर्दार बीज़ेपी अद्यक्ष जेपी नड़ा ने उत्राखन के विकासनगर में भरी उंकार कहा प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी नराजनीत की परिवाशा बदल डाली विकास नगर से जेपी नड़ा ने विपक्ष पार हमला बोला कहा मूदी सिरकार ब्रिश्टाचार को समापत और ब्रिश्टाचारियों को जेल में भीजने का काम कर रही है उत्राखण के दैरादून में बीजेपी अद्यक जेपी नड़ा ने की बैटक का सीम पुशकर सिंग धामी भी रहे मौजूद कोर कमेटी की बैटक में मन्थन किया उत्राखण की विकास नगर में सीम धामी ने चुनावी जनसभा को संबोधित किया कांग्रिस ने उम्मेद्वारों की एक और लिस्ट रजारी की गुजरात की तीन और सीटों पर प्रतियाशों का एलान किया उत्राखण की दुकान से मखिलाओं के खिलाफ ओच्छी टिपड़ी की बाच्छा शरत गुट के अन्सीपी नेता जितिन रावाड ने अजित पवार पठिपड़ी की कहा कारकरताओं को सत्यनाश करने का अजित पवार निकाम किया है मद्र प्रिदेश के दमोह में मुक्य मंत्री मोहन यादव निकिया रोच्छो कहा प्रधान मंत्वी नरेंद्र मोदी की योजना से मिला लोगों कुला सीपायम निता ब्रंदा कराद का बिजेपी पर हमला कहा बिजेपी ने गिराई राजिपाल पत की गरिबा केंद्री मंत्री रामता सठाबले का कॉंग्रिस पर तंज कहा आपकी बार एंडिये चार सुपार चिरत पवार गुट ने जारे के उम्मेद्वारों के लिस्ट बारबती से सुप्रिया सुले लड़ेंगी चुना लुक्स पचुनाप की दूसरी चरण के लिए दिगजनों किया नामांकन मथुरा सेहमा मालिनी और महराश्र के अम्रावती से नमनीत राणा ने भरा परजा अगर आधी आबादी का अपमान करते हैं तो पूरा देश आपको सबक से खाएगा राजस्तान के भीलवारा में कॉंग्रस पर सीम भजन लाल ने किया जुबानी हमला कहा कॉंग्रस ब्रश्राचार की जननी साथ अप्रेर को प्रदानमंत्री मोदी की मद्य प्रदेश के जफलपूर से रोट्शो होगा मंत्रियों ने किया रोट्शो का निरिक्शन लोग सबर चुनाव की तयारी में जुटे कॉंग्रस साज जारी कर सकती है चुनाव की खोशना पते आज पशिवी यूपी में घर जेंगे सीम योगी बागपत में जैन चौधरी के साथ करेंगे चुनावी सभाग आपसांसर संजिय सिंग आज करेंगे प्रेस कॉंफरेंस जेल सी रहा होने के बाद किया बड़ा खुलासा करने का दावा यूपी के बुलन शिकर में बीजेपी के प्रदेश शाद्यक्ष भूपेंदर चौधरी ने चुनावी संचलान समीती के साथ बैठ चकी घरकन के गोड़ा में बदमाशो का आतंक चाय की दुकान पर बैठे एक शक्स पर अंदा दुंद फाइरिंग की कनपटी और सीने में गोली लेगे गोड़ा खत्यागान पर बीजेपी का हमला सांसर ने शिकान दुबे ने की हत्या की निंदा अपराध्यों को एक विशेश पार्टी का बताया उपी के कानपूर में पेशी के दौरान सपानिता अर्फान सोलंकी का फूटा घुसें एमपीए मेले कोड में पाचवी बार टला फैसला होड़ परिसर में हलकम मचा